तो दोस्तों, अगर आप yono SBI का username और password दोनों भूल चुके हैं तो वीडियो में डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप yono SBI में अपना password और username कैसे recover कर सकते हैं और कैसे password अपना मन चाहा password को सेट कर सकते हैं और username को पता कर सकते हैं, नहीं तो change कर सकते हैं। वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो कीजिएगा, जिससे कि आप भी yono SBI का घर बैठे password पता कर सकते हैं और username भी पता कर सकते हैं और yono SBI को आप लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पे ना username और password दोनों भूल चुके हैं, योनो एप्लीकेशन लॉगिन कर रहे हैं तो योनो एप्लीकेशन पे username और password दोनों भूल गए हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले क्रोम ओपन करना है और क्रोम पे यहाँ पे सर्च करना है SBI user login, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट वाला लिंक है, लिंक पे क्लिक कर देना है, लॉगिन पे SBI पे क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको क्रोम से ही ओपन करना है। फिर कंटिन्यू टू लॉगिन है, कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करना है। स्वाइप करके आप नीचे आइएगा तो देखिए new user registered active here, और यहाँ पे देखिए forget username login password, यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिख रहा होगा forget username login password, इस पर क्लिक कर देना है। Forget username login password पे क्लिक कीजिएगा तो फिर उसके बाद इसको और थोड़ा जूम कर देना है आपको। जूम करने के बाद देखिए यहाँ पे फॉरगेट माई login password है, यहाँ पे एरो पे क्लिक कीजिए। पहले आपको क्या करना है, username के बारे में, username अगर आपको याद नहीं है तो पहले username पता कीजिए, फिर password पता कीजिए। तो forgot username है, देखिए फिर से मैं दिखा दे रहा हूँ। ऐसा इंटरफेस जैसे ही आपका खुलेगा तो जूम करना है, यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है। एरो पे क्लिक करने के बाद forgot username पे क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो फिर यहाँ पे CIF number मांग रहा है। CIF number is available in your passbook and statement of account. तो यहाँ पे CIF number डालिए, कंट्री आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, आपका इंडिया कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए, फिर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। CIF number आपका कहाँ मिलेगा, आपको पासबुक में, बैंक का पासबुक में मिलेगा। फिर नंबर डालिए, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कैप्चा डाल देना है, ठीक है। अंदर enter the text as shown in the image, image में जो कैप्चा आपको दिख रहा है वो same to same captcha capital में है तो कैपिटल डालिए, स्मॉल में है तो स्मॉल में डालिए, ठीक है। इतना चीज़ मैं फिल कर लेता हूँ, फिर मैं सबमिट करता हूँ। नंबर डाल दिया है, कंट्री इंडिया सेलेक्ट कर लिया है, फिर phone number, registered phone number, जो फ़ोन नंबर से आपने बैंक अकाउंट खोला है वो डालना है, फिर कैप्चा डालना है, फिर सबमिट कर देना। मैं सबमिट कर देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों सबमिट करने के बाद आपके फ़ोन नंबर पे आएगा एक OTP, registered phone number जो आपने डाला है उस पर आएगा क्या, OTP। OTP मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। यहाँ पे OTP आया eight zero two six six seven, eight zero two six six seven, eight zero two six six seven. मैं यहाँ पे OTP मैंने डाल दिया है। फिर यहाँ पे क्या करना है, कंफर्म कर देना है। OTP डालने के बाद कंफर्म कर देना है। फिर उसके बाद देखिए मेरा username आ गया है, देख सकते हैं यहाँ पे मेरा login username has been sent to your registered mobile number, your login username is इतना, मेरा username आ चुका है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप username तो आपका आ गया है, फिर अगर आप password भी recover करना चाहते हैं, password अगर आप भूल गए हैं योनो का, तो आपको फिर से वापस से बैक आ जाना है। फिर यहाँ पे यहाँ पे फिर से वही SBI login पे क्लिक कर देना है और जो फर्स्ट वाला लिंक है लिंक पे क्लिक कर देना है SBI login पे। फिर यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन पे फिर से वही सेम स्टेप पे जाना है। फिर उसके बाद स्वाइप करके नीचे आना है, forget user name login password पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद जूम करना है, जूम करने के बाद यहाँ पे देखिए एरो पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है forget my login password, इस पर क्लिक कर देना। ये ऑटो क्लिक है, देखिए forget my login password, फिर नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट नेक्स्ट पे करने के बाद फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या क्या डालना है। आपने जो username अभी recover किया था वो username डाल दीजिए, नेम डाल दीजिए, अकाउंट नंबर डाल दीजिए, कंट्री डाल दीजिए। मैं कंट्री यहाँ से अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और फिर यहाँ पे कैप्चा जो लिखा है कैप्चा डाल देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इतना कुछ डालने के बाद यहाँ पे फिर सबमिट करता हूँ। सबमिट कर देना। जैसे ही सबमिट करिएगा फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है enter one time OTP password. तो आपके नंबर पे वन टाइम ओटीपी आएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, तो उसको आपको डालना है two nine six five one five. मैंने डाल दिया। फिर उसके बाद क्या करना है, कंफर्म कर देना है। कंफर्म कीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए अगर आप अपना password, योनो का password अगर आप पता करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। Using ATM card detail, using profile password, reset your login password with branch assistance. तो अगर आप ब्रांच में जाके अपना सही करवाना, password change कराना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए। अगर आप एटीएम से जाते हैं कि अपना password change करना, ठीक है, तो यहाँ पे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। बस सबमिट पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए थोड़ा सा वेट करना है। फिर उसके बाद कार्ड नंबर आपका आ जाएगा। फिर यहाँ पे बस क्लिक करना है और फिर कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद कार्ड होल्डर नेम, फिर कार्ड का जो एक्सपायरी डेट होता है वो डालना है, फिर पिन डालना है, enter the text as shown in the image, ठीक है, इतना कुछ आपको डालना है। तो कार्ड होल्डर नेम मैं डाल देता हूँ। बस दोस्तों सारा डिटेल आपको डालना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा हेयर का ऑप्शन दिखा रहा है, बस क्लिक हेयर पे क्लिक कर देना है। क्लिक हेयर पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप यहाँ से password अपना रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखा रहा है enter new login password, confirm new login password. यहाँ पे आपको लॉगिन password दोनों नया डाल दीजिए। फिर जैसे ही सबमिट कीजिएगा तो आपका password change हो जाएगा। तो ऐसे आप YONO SBI का password और username दोनों को पता कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल Techno Greedy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.